सो नमस्कार, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होंगे। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं Miranda House के बारे में। और देखिए, Miranda House जो College है वो सिर्फ Delhi university का ही नहीं बल्कि पूरे India का नंबर वन College है पिछले पाँच छः साल से। अब आपने एक नाम सुना होगा एन आई आर एफ, यानी कि नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क, जो हर साल अलग अलग Colleges को रैंक करता है। उसके अंदर देखिए, मान लीजिए हिंदू College है, स्टीफन्स है, एस आर सी सी है, भाई हर साल ऊपर नीचे होते रहते हैं, कभी फोर्थ रैंक पर है, कभी सेकंड रैंक पर है, कभी ट्वेल्थ रैंक पर आ जाते हैं, ऊपर नीचे होते रहते हैं, राइट। लेकिन Miranda House अकेला ऐसा College है जो पिछले पाँच छः साल से सिर्फ और सिर्फ एक ही रैंक पर स्टैगनेंट है, और वो है रैंक वन। तो भाई कुछ ऐसी क्या खास चीज़ है इस College के अंदर जो इसको रैंक वन बना करके रखे हुए पिछले पाँच छः साल से? कौन कौन से courses होते हैं, क्या फीस स्ट्रक्चर है, placements किस तरह की है, हॉस्टल के चार्जेस क्या क्या है, fest किस तरह से होते हैं, exposure क्या है, हर चीज़ के बारे में हम इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं। अगर आपको वीडियो सही लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, इतनी ही छोटी सी हमारी रिक्वेस्ट आपसे रहेगी, right.
And being a Mirandian is a proud moment. We are in third year and since first year we are enjoying it a lot. And we have seen so many stars being in Miranda. And this year also, this is amazing.
Uh, yeah, it's really amazing. Like we are very ga- glad to be a part of Tempest.
And today, uh, usually we don't uh, have boys in our college, but today we have.
हाँ.
So it's fun to, <laughs> we are enjoying.
Watch actually boys because we are enjoying.
Yeah.
Uh, usually we have uh, you know normal life. We don't see boys because uh, we are in girls college, but it's something interesting for us.
Hmm. So it is something interesting we can say.
तो देखिए, Miranda House जो एस्टेब्लिश किया गया था 1948 के अंदर, और जिन्होंने एस्टेब्लिश किया था वो थे मॉरिस गोयर। मॉरिस गोयर जो थे वो बेसिकली वाइस चांसलर थे Delhi university के 1938 से लेकर के 1950 के बीच। एंड इसके साथ साथ वो चीफ जस्टिस ऑफ India भी थे 1937 से लेकर के 1943 के बीच। तो मॉरिस गोयर जो थे उन्होंने ही Miranda House को एस्टेब्लिश किया गया था। और काफ़ी सारे स्टूडेंट ये भी पूछते हैं कि इसका नाम Miranda House कैसे पड़ा। तो मॉरिस गोयर ने बताया कि शेक्सपियर का एक प्ले था जिसका नाम था टेम्पेस्ट, उसकी एक कैरेक्टर थी मिरांडा, जो कि उन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद थी। और उन्हें लगता था कि ये लड़कियों को किस तरह से होना चाहिए, तो मिरांडा जो कैरेक्टर थी उसकी तरह होना चाहिए, तो इसीलिए उस College का नाम जो था वो मिरांडा ही उन्होंने रख दिया। और उसी के बाद ये जो College आप जानते हो इसका नाम Miranda House पड़ गया, राइट। तो आपका जो एक कंफ्यूजन था कि मिरांडा नाम कैसे पड़ा, तो इस वजह से पड़ा। इस साथ साथ देखिए, जो Miranda House का fest होता है उसका नाम है टेम्पेस्ट, और टेम्पेस्ट जैसे कि मैंने बताया कि शेक्सपियर का एक प्ले था उसका नाम भी टेम्पेस्ट था, तो वहीं से इनका जो fest है उसका नाम यहाँ पर आता है टेम्पेस्ट। इसके बाद हम लोग बात करते हैं कि भाई यहाँ के नोटेबल एलुमनाई कौन-कौन है जो Miranda House से पढ़ करके निकली हैं और आज के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है, काफ़ी लोग उन्हें जानते हैं। तो देखिए, आपने नाम सुना होगा शीला दीक्षित का। भाई शीला दीक्षित का नाम किसने नहीं सुना है, पंद्रह साल तक वो Delhi की सीएम रही हैं। तो शीला दीक्षित जो है वो भी Miranda House से ही पढ़ करके निकली थी। इसके अलावा मल्लिका शेरावत है, इसके अलावा नंदिता दास है जो एक्ट्रेस है, इसके अलावा वृंदा करत है जो कि पॉलिटिशियन है और फर्स्ट वुमेन मेंबर है सीपीआई की, यानी कि कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ India की फर्स्ट वुमेन मेंबर है।
इसके अलावा अगर हम बात करूँ तो अ, अनीता देसाई है जो कि नॉवेलिस्ट है। इसके अलावा मीरा नायर है जो कि मूवी डायरेक्टर है। और आप सभी ने भाई इरफान खान का नाम सुना होगा, तो इरफान खान के जब भी आप इंटरव्यू सुनोगे, पुराने इंटरव्यूज, तो उन, उनके अंदर हमेशा मीरा नायर का नाम वो लेते हैं। तो काफ़ी बड़ी डायरेक्टर है मीरा नायर जो कि, अ, Miranda House से पास आउट है। इसके अलावा मौनी रॉय है जो कि एक्ट्रेस है, स्वरा भास्कर है अगेन एक्ट्रेस है, राधिका रॉय है जो कि फाउंडर है एनडीटीवी। तो आपने अभी नाम सुना होगा काफ़ी ज़्यादा राधिका रॉय एंड प्रणव रॉय का, जो कि एनडीटीवी के फाउंडर्स थे। तो राधिका रॉय जो है वो भी Miranda House से ही पढ़ी हुई है। इसके अलावा देखिए आपको जो भी फिलहाल स्क्रीन पर दिख रहा है भाई, इनमें से बहुत सारे लोग जो है वो राइटर्स हैं, एक्ट्रेस हैं, इसके अलावा पॉलिटिशियन है, एडमिनिस्ट्रेटर आज के टाइम पर है। तो इस तरह की जो फील्ड है उनके अंदर काफ़ी ज़्यादा लड़कियां जो है Miranda House की वो आज के टाइम पर गई हैं, राइट। तो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर जो चेहरे हैं वो आपको Miranda House से देखने को यहाँ पर मिल जाते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं कि Miranda House के अंदर कौन कौन से courses ऑफर होते हैं। तो देखिए अगर मान लीजिए आप बीकॉम ऑनर्स वगैरह करना चाहते हो तो भाई Miranda House के अंदर कोई भी बीकॉम ऑनर्स नहीं करवाता है किसी भी तरह का। तो आप समझ सकते हैं कि बीकॉम ऑनर्स अगर आपको करनी है तो Miranda House आपके लिए नंबर वन नहीं है, फिर आप एसआरसीसी में जा सकते हो। Miranda House बेसिकली आपको बीए के courses और आपके जो बीएससी है उसके courses आपको यहाँ पर ऑफर करता है अंडर ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन के अंदर। तो आप यहाँ से बीकॉम बीए प्रोग्राम कर सकते हो। बीए प्रोग्राम के अलावा आप यहाँ से बीए ऑनर्स के अंदर बंगाली है, इकोनॉमिक्स है, इंग्लिश है, ज्योग्राफी है, हिंदी है, हिस्ट्री है, म्यूजिकल वोकल्स है, इसके अलावा हिंदुस्तानी म्यूजिकल वोकल्स, इसके अलावा फिर फिलोसफी है, पॉलिटिकल साइंस है, संस्कृत सोशोलॉजी, इन सभी के अंदर आप ऑनर्स कर सकते हैं। जैसे कि, अ, बंगाली ऑनर्स आपको करनी है, हिंदी ऑनर्स करनी है, आपको भाई इकोनॉमिक्स ऑनर्स करनी है, तो ये सारी की सारी ऑनर्स आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ बीएससी की तो देखिए बोटनी है, यानी कि बोटनी ऑनर्स है, केमिस्ट्री है, मैथ्स है, फिजिक्स है, जूलॉजी है, इन सभी के अंदर आप ऑनर्स कर सकते हैं। इसके अलावा बीएससी प्रोग्राम भी कर सकते हैं। बीएससी प्रोग्राम के दो courses होते हैं, life science and physical science, right. तो ये दोनों courses आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको मान लीजिए बीएलएड करना है तो वो भी यहाँ पर ऑफर होता है, बीएलएड भी कर सकते हैं। तो ये सारे सारे जो courses हैं ये थे आपके अंडर ग्रेजुएशन के courses. अब हम बात करते हैं आपके पोस्ट ग्रेजुएशन के courses की। तो अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं तो पोस्ट ग्रेजुएशन के अंदर आपके फिर मान लीजिए आप एमए कर रहे हो, मास्टर डिग्री कर रहे हो आप आर्ट्स के अंदर, तो वहाँ पर इंग्लिश में आप कर सकते हो एमए इन इंग्लिश। इसके अलावा हिंदी है, इकोनॉमिक्स है, फिलोसफी है, हिस्ट्री, बंगाली एंड म्यूजिक। तो इन सभी के अंदर आपने जो मास्टर डिग्री है वो भी कर सकते हैं। जहाँ तक एमएससी की बात है तो एमएससी के अंदर आप मैथमेटिक्स है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, इसके अलावा बोटनी, जूलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी, इसके अंदर आप अपनी जो मास्टर डिग्री है वो कर सकते हैं एमएससी की। तो आप समझ चुके हैं कि कितने सारे जो courses है वो Miranda House आपको ऑफर कर रहा है अंडर ग्रेजुएशन पोस्ट ग्रेजुएशन के अंदर। यहाँ पर बीकॉम ऑनर्स एंड जो आपका, अ, एम कॉम है वो यहाँ पर आपको ऑफर नहीं होती है, ना ही यूजी ना ही पीजी के अंदर, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको पता होना चाहिए। अब बात करते हैं फीस स्ट्रक्चर के बारे में। और मैं हमेशा बोलता हूँ कि भाई जब भी किसी College के अंदर आप एडमिशन लेते हैं तो फीस स्ट्रक्चर काफ़ी ज़्यादा मैटर वहाँ पर करती है कि यार किसी College का फीस स्ट्रक्चर क्या है, क्योंकि बहुत ज़्यादा अगर फीस होगी तो बच्चे काफ़ी सारे होते हैं जो पे नहीं कर पाते हैं, फिर वो नंबर वन College या नंबर टू एडमिशन ले ही नहीं पाएंगे। तो जहाँ तक फीस स्ट्रक्चर की बात है तो अभी Miranda House जो है उसका फीस स्ट्रक्चर काफ़ी कम है। चाहे आप अंडर ग्रेजुएशन कर रहे हो, पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहे हो, कोई भी कोर्स आप कर रहे हो, फोर्टीन थाउजेंड से लेकर के ट्वेंटी थाउजेंड आपकी फीस लगने वाली है, जो कि आपको फिलहाल जैसे कि आपको स्क्रीन पर दिख रही होगी फिलहाल। तो देखिए यहाँ पर मान लीजिए आप बीए का कोई भी कोर्स कर रहे हो तो बीए के सभी courses के अंदर ज्योग्राफी को छोड़ करके बस, तो आपकी फीस लगने वाली है fourteen thousand one hundred and sixty rupees सभी courses के अंदर। लेकिन आप बीए ऑनर्स इन ज्योग्राफी कर रहे हैं तो ज्योग्राफी के अंदर आपकी फीस है सेवनटीन थाउजेंड एटी रुपीज़, वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है, बहुत ही नॉमिनल फीस है आपकी।
इसके अलावा अगर मैं बात करूँ आपके बीएससी के सभी courses की, मान लीजिए आप बीएससी का कोई भी कोर्स कर रहे हो तो आपकी सेवनटीन थाउजेंड से लेकर के नाइनटीन थाउजेंड के आसपास आपकी जो फीस है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा अगर आप बीएलएड कर रहे हो तो नाइनटीन थाउजेंड फीस है बीएलएड की। और अगर आप चले जाते हो मास्टर डिग्रीज पे तो देखिए मान लीजिए आप एमए कर रहे हो, मान लीजिए आप एमए इन इकोनॉमिक्स कर रहे हो, नाइनटीन थाउजेंड फीस है, म्यूजिक कर रहे हो फिफ्टीन थाउजेंड फीस है, और बाकी अगर आप कोई भी एमए का कोर्स कर रहे हैं तो उसके अंदर आपकी फोर्टीन थाउजेंड फीस आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। तो इससे आपको फीस स्ट्रक्चर देखने को मिलता है Miranda House का। इसके अलावा अगर मैं हॉस्टल की फीस की बात करूं तो यहाँ पर आप देख सकते हो फ्रेश एडमिशन अगर आप ले रहे हो तो वहाँ पर थर्टी टू थाउजेंड फीस है। सेकंड इंस्टॉलमेंट जब आप देते हो आप, यानी कि आपकी इवन सेमेस्टर की फीस वो आपकी ट्वेंटी सिक्स थाउजेंड के आसपास है। तो आप समझ सकते हैं कि अराउंड फिफ्टी थाउजेंड के आसपास आपको हॉस्टल की फीस जो है वो यहाँ पर देखने को मिलती है। जो बाकी अगर आप कंपेयर करोगे दूसरी colleges के साथ DU के ही, तो काफ़ी कम फीस है हॉस्टल की भी यहाँ पर। अगर मैं बात करूँ यहाँ पर फिर एडमिशन प्रोसीजर क्या है भाई आपके Miranda House के लिए, तो आपको पता होगा पहले यहाँ पर सभी जगह पर DU के जितने भी College थे सभी में मेरिट बेस्ड एडमिशन थे, यानी कि ट्वेल्थ क्लास के परसेंटेज के बेसिस पर। फिर जब से सीयूटी आ गया है तो आपके एडमिशन प्रोसीजर सारे के सारे सीयूटी बेस्ड ही हो गए हैं। सबसे पहले आपको सीयूटी का फॉर्म फिल करना है, सीयूटी का फॉर्म फिल कर दिया आपने, देन उसके बाद आपको सीयूटी का अपना जो एंट्रेंस टेस्ट है वो दे देना है, और उसके आसपास ही आपके जो Delhi university के फॉर्म्स है वो आ जाते हैं, तो आपको DU का फॉर्म फिल कर देना है। फिर उसके बाद आपका सीयूटी का रिजल्ट आ जाता है। सीयूटी का रिजल्ट आने के बाद आपके DU के अलग अलग College की मेरिट लिस्ट आ जाती है, भाई इस College में आपको इतने स्कोर पर एडमिशन मिल जाएगा। फिर जहां पर भी आपका एडमिशन हो रहा हो, मान लीजिए मिरांडा के अंदर आपका एडमिशन हो रहा है तो आपको Miranda House मिल जाएगा, राइट, आपके सीयूटी के स्कोर्स के बेसिस पर ही। और अगर आप सीयूटी के स्कोर जाना चाहते हो कितना आपको एटलीस्ट चाहिए होगा, तो भाई मिरांडा नंबर वन College है। आप लगा के चलोगे भाई कोई भी कोर्स आप कर रहे हो नाइन्टी परसेंट या नाइन्टी फाइव परसेंट समथिंग आपको स्कोर तो एटलीस्ट चाहिए होगा, एटलीस्ट बता रहा हूँ मैं, ठीक है। और आपका जो एग्जाम होने वाला है वो आपका होने वाला है भाई एट हंड्रेड मार्क्स का। अगर आप चार टेस्ट दे रहे हो सीयूटी के अंदर, जो कि आपकी एलिजिबिलिटी आपको देखनी पड़ेगी, आपको किस कौन से टेस्ट देने हैं उसके अकॉर्डिंग आपको इतना परसेंट तो एटलीस्ट स्कोर करना पड़ेगा आउट ऑफ एट हंड्रेड या फिर आउट ऑफ सेवन हंड्रेड जो भी आप टेस्ट दे रहे हैं उसके अकॉर्डिंग, राइट। तो ये Miranda House का आपका एडमिशन प्रोसीजर रहने वाला है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ फिर आपके प्लेसमेंट एंड इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में, तो देखिए अभी मैं आपको एक बार आ, उनकी वेबसाइट ओपन करके दिखाता हूँ कि placements किस तरह के, इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरह का है। जब आप वेबसाइट देखोगे तो उसके बाद आपको एक आइडिया लग जाएगा कि हाँ भाई किस तरह की placements है, हाईएस्ट कितनी है, एवरेज की कैसी है, इसके अलावा कौन कौन से प्रोमिनेंट उनके रिक्रूटर्स है, पास्ट रिक्रूटर्स कौन कौन है, तो आपको हर चीज़ पता चल जाएगी। एक बार आप इस स्क्रीन को देखिए जो लैपटॉप की स्क्रीन अभी आपके सामने ओपन होने वाली है।
सो, अभी मैंने यहाँ पर Miranda House की वेबसाइट ओपन की हुई है, Miranda house dot A C dot in, और यहाँ पर मैंने इनका placements ब्रोशर जो है वो ओपन कर दिया है। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे placement record year twenty one से ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू के बीच का। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ कितनी आई थी तो वो थी टू वन जीरो, दो सौ दस जो जॉब अपॉर्चुनिटीज़ थी वो थी। इसके अलावा इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज़ तो स्टूडेंट्स के पास वो थी फाइव हंड्रेड, राइट, पाँच सौ इंटर्नशिप अपॉर्चुनिटीज़ थी। इसके अलावा अगर मैं हाईएस्ट पैकेज की बात करूँ कि भाई हाईएस्ट पैकेज क्या लगा था आपका ईयर ट्वेंटी वन से ट्वेंटी टू के बीच, तो आपका जो हाईएस्ट पैकेज था वो था twenty one point five L P A का, जो कि काफ़ी अच्छा पैकेज है हाईएस्ट के हिसाब से। लेकिन अगर आप यहाँ पर देखोगे एवरेज पैकेज क्या था, तो एवरेज पैकेज था आपका nine point zero six L P A, जो कि अगेन काफ़ी एक अच्छा पैकेज है। मीडियम पैकेज जो है वो था आपका एट एल पी का। मीडियम पैकेज मैं हर बार बताता हूँ एक मिडल वैल्यू, उसके ऊपर भी उतनी वैल्यूज़ होंगी, उसके नीचे भी उतनी वैल्यूज़ होंगी। तो यहाँ पर एट एल पी ए का जो था वो था मीडियम पैकेज, और इंटर्नशिप की जो हाईएस्ट स्टाइपेंड था वो था एटी थाउजेंड पर मंथ का।
यानी कि जो इंटर्नशिप लगी जिन स्टूडेंट्स की वो अलग अलग पैकेजेस पे लगी होगी। तो हाईएस्ट पर मंथ जो पैकेज था इंटर्नशिप के लिए वो था एटी थाउजेंड पर मंथ का स्टाइपेंड, राइट। इसके अलावा अगर हम बात करें कि भाई प्लेसमेंट का प्रोसीजर क्या होता है वहाँ पर, तो देखो ये इनका प्रोसीजर है। यहाँ पर पाँच स्टेप लिखे हुए हैं। सबसे पहले क्या है कि सबसे पहले कंपनीज आती है और अपने बारे में बताती है, उसको बोलते हैं प्री प्लेसमेंट टॉक। यानी कंपनी अपने बारे में बताएगी हम लोग किस तरह की कंपनी है, किस तरह के स्टूडेंट्स हमें चाहिए, किस जॉब प्रोफाइल के लिए चाहिए। फिर उसके बाद जो जो स्टूडेंट मान लीजिए इंटरेस्टेड होंगे वो अपना रेज्यूमे सबमिट कर देंगे। तो सबमिशन ऑफ रेज्यूमे जो है वो है सेकंड स्टेप। फिर इसके बाद रेज्यूमे शॉर्टलिस्ट करेगी कंपनी। अब मान लीजिए आपका रेज्यूमे में पसंद आता है तो आपको शॉर्टलिस्ट कर लेगी, वरना नहीं करेगी। और रेज्यूमे शॉर्टलिस्ट होने के बाद फिर आपका ग्रुप डिस्कशन हो सकता है, आपका ऑनलाइन टेस्ट हो सकता है, कुछ भी हो सकता है। वो आपका स्टेप थ्री होगा जो कंपनी आपका लेगी। देन उसके बाद आपका इंटरव्यू कंपनी लेगी, राइट। जब मान लीजिए आपका ऑनलाइन टेस्ट ले लिया, ग्रुप डिस्कशन ले लिया, फिर उसके बाद आपका इंटरव्यू कंपनी लेगी। तो इंटरव्यू होने के बाद आपको जॉब ऑफर मिल जाता है। अगर कंपनी को लगता है कि यार सही स्टूडेंट है हमारे हिसाब से, हमारी कंपनी के हिसाब से, तो उनको जॉब ऑफर मिल जाता है। और जब थर्ड ईयर कंप्लीट हो जाता है तो उनकी जो फाइनल जॉब है वो उस पर्टिकुलर कंपनी के अंदर लग जाती है, राइट। तो इस तरह से पूरे के पूरे स्टेप्स हैं, फर्स्ट टू फाइव जो स्टेप यहाँ पर लिखे हुए हैं कि किस तरह से आपको फाइनल जो जॉब ऑफर है वो मिलता है। इसके बाद हम बात करते हैं पास्ट रिक्रूटर्स के बारे में कि भाई कौन-कौन ऐसे रिक्रूटर्स हैं जो उनके प्रोमिनेंट रिक्रूटर्स हैं, कौन-कौन प्रीवियस ईयर के अंदर रिक्रूटर्स आए थे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं डी शो, ये भाई हर College के अंदर ये कंपनी जाती है, बहुत ही आप बोल सकते हो कि लार्ज स्केल पर एम्प्लॉयमेंट है इनके कंपनी के अंदर। और जितने भी टॉप College होते हैं सभी के अंदर ये कंपनीज आती ही आती है। मैं हर बार इन्हीं कंपनीज का नाम लेता हूँ हर College के अंदर, क्योंकि हर College के अंदर ही जाती है। डी शो है, मैकेंजी है, एसेंचर है, डेलोइट है, पीडब्ल्यूसी है, ईवाई है, केपीएमजी है। तो इस जो कंपनीज है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलती है। इसके अलावा डेल है, बायजूस है, जी मीडिया है, बजाज है, डीकैथलॉन है, आदित्य बिरला है, पेटीएम है, गोदरेज है, महिंद्रा है, पॉलिसी बाज़ार, एबीवीपी, ओयो, इसके अलावा अपग्रेड है, राइट। और हाँ, यहाँ पर देखो आम आदमी पार्टी <laughs> तो आम आदमी पार्टी जो है वो भी Miranda House के अंदर गई थी आ, आ, अपने जॉब के लिए। तो यहाँ पर काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हो सकता है आम आदमी पार्टी भी बच्चों ने ज्वाइन की हो। तो इस तरह के जो प्रोमिनेंट रिक्रूटर्स है वो आपको यहाँ पर देखने को मिलते हैं आपके Miranda House के अंदर। इसके अलावा अगर हम बात करूँ कि किस तरह की फैसिलिटीज़ आपको मिरांडा ऑफर करता है या फिर इंफ्रास्ट्रक्चर किस तरह का है, तो देखो यहाँ पर कुछ चीज़ें लिखी हुई है। आपको आई I T infrastructure मिल जाएगा जिसके अंदर आपको वाईफाई एंड इंटरनेट है। इसके अलावा डिजिटल रिसोर्स सेंटर है, टेक्नोलॉजी एनेबल्ड क्लासरूम्स हैं, तो ये सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी। library आपको मिल जाएगी जिसके अंदर भाई बहुत सारी बुक्स आपको मिलेंगे पढ़ने के लिए। इसके अलावा डिजिटली भी आप पढ़ाई कर सकते हो, राइट। तो सब चीज़ें आपको मिल जाएंगी। इसके अलावा आप देख सकते हो यहाँ पर अम्बा दल अम्बा डालमिया रिसोर्स सेंटर है, वो भी आपको देखने को मिलता है। एक ऑडिटोरियम है, सेमिनार हॉल है, हेरिटेज सेंटर यहाँ पर है। इसके अलावा स्टूडेंट एक्टिविटी सेंटर यहाँ पर है। इसके अलावा अगर आप बात करोगे तो sports facilities हैं यहाँ पे, कैफेटेरिया है, मेडिकल यूनिट है, काउंसलिंग यूनिट है, हॉस्टल है, सिक्योरिटी है। तो इस तरह की जो चीज़ें हैं वो आपको यहाँ पर मिल जाती है। सिक्योरिटी, सेफ्टी, इंफ्रास्ट्रक्चर के मामले में काफ़ी ठीक ठाक आपको मिल जाएगा, डिसेंट आपको मिल जाएगा। तो ये हो गई प्लेसमेंट और ये हो गई यहाँ पर इंफ्रास्ट्रक्चर एंड फैसिलिटीज़ की बात। अब बढ़ते हैं हमारी वीडियो की तरफ आगे।
सो I hope आपको एक आइडिया लग गया होगा भाई उनकी फैसिलिटीज़ के बारे में, उनके placements के बारे में। देन इसके बाद हम लोग बात करते हैं Miranda House के fest के बारे में। तो देखिए अगर मैं fest की जहाँ तक बात है तो उनके fest का नाम है टेम्पेस्ट। मैं वहाँ पर गया भी हूँ, मेरा एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा ही वहाँ पर रहा है। इसी साथ साथ देखिए अगर हम बात करें कि Delhi university के अंदर सबसे बेस्ट fest कौन से होते हैं, तो नंबर वन जो fest होगा वो होगा एसआरसीसी का, श्रीराम College ऑफ कॉमर्स का। Then number second पर अगर हम रखेंगे तो फिर वहाँ पर आपको दो अलग अलग College को आप रख सकते हैं, Hindu college and Miranda House, दोनों ही लगभग एक जैसे ही बढ़िया fest होते हैं। तो आप समझ सकते हैं यार नंबर टू पर ही पूरे Delhi university के अंदर अगर सबसे बढ़िया fest है तो वो है Miranda House का। और देखिए Miranda एक गर्ल्स College है, तो भाई जितने भी अलग अलग College हैं वहाँ से लड़के भी आ सकते हैं fest के दिन। तो काफ़ी ज़्यादा जो पासेस होते हैं वो स्टूडेंट कोशिश करते हैं कि हमें भी एक पास मिल जाए, हम भी एंट्री कर लें। तो काफ़ी ज़्यादा इस तरह से भी सीन चलता है। और लेकिन हाँ, मतलब लिमिटेड ही स्टूडेंट एंटर कर पाते हैं, लेकिन फिर भी काफ़ी सारे स्टूडेंट हैं जो सोचते हैं काश एक बार Miranda के अंदर बस हमें fest देखने को मिल जाए। <laughs> तो ऐसा भी होता है, Miranda का fest सच में काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त होता है। इसके अलावा अगर मैं बात करूँ कि भाई मैं जब Miranda के अंदर गया तो मेरा क्या एक्सपीरियंस रहा, तो मैं आपको वो भी बता देता हूँ। तो देखिए जब मैं Miranda के अंदर गया था, मैं दो तीन बार गया हूँ Miranda के अंदर उनके fest के अंदर ही, तो मेरी काफ़ी सारी दोस्त भी Miranda House की जो कि काफ़ी अच्छी है, डिसेंट है, काफ़ी सॉफ्ट सॉफ्ट स्पोकन है, काफ़ी अच्छे से बात करती हैं। लेकिन आ, कुछ जो लड़कियाँ होती हैं जिनको अथॉरिटीज़ मिल जाती है भाई तुम्हें गेट पे खड़ा होना है fest के दिन, या फिर तुम्हें बैरिकेडिंग्स पे खड़ा होना है, उससे आगे किसी को जाने नहीं देना है, तो काफ़ी सारी ऐसी अथॉरिटीज़ होती हैं जो स्टूडेंट्स को दे दी जाती है fest के अंदर। तो वहाँ पर जो मेरा एक्सपीरियंस रहा उन स्टूडेंट्स के साथ वो काफ़ी ज़्यादा ऐसा थोड़ा सा रूड ही रहा था कि मतलब काफ़ी ज़्यादा आउटसाइडर्स को लेकर के वो काफ़ी ज़्यादा एरोगेंट रहती हैं भाई वहाँ पर जिनको अथॉरिटीज़ मिली होती है हमेशा ही। तो वो मुझे थोड़ा सा फील हुआ। बाकी जो मेरी दोस्त है Miranda से काफ़ी सारी, वो काफ़ी सॉफ्ट स्पोकन है, काफ़ी अच्छी लड़कियाँ भी हैं, तो ऐसा नहीं है। तो हर तरह का स्टूडेंट आपको देखने को मिल जाएगा Miranda House के अंदर। बस मैं ये रिक्वेस्ट करूँगा यार जो भी fest का कोई भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहा है, जो fest के अंदर ऑर्गेनाइजर है या फिर जो भी गेट पे खड़ा हो रहा है कैसे भी, तो यार आउटसाइडर्स के साथ आप इतना ज़्यादा मतलब रूड बिहेव मत किया करो, आप आराम से शांत रहा करो। <laughs> राइट। और मतलब जो Miranda House की लड़की है यार वो भी इस वीडियो को अगर देखेंगे तो इस चीज़ से शायद वो डिसएग्री नहीं करेंगी, है ना। आप मुझे कमेंट्स के अंदर ज़रूर बताना। बाकी काफ़ी बढ़िया रहा मेरा एक्सपीरियंस fest का। जो उनका fest था वो काफ़ी लार्ज स्केल पर fest होता है, काफ़ी अच्छे इवेंट्स होते हैं, कॉम्पिटिशन्स काफ़ी होते हैं। उनके जो ऑडिटोरियम होता है वहाँ पर भी हम लोग बैठे हुए थे, वहाँ पर हमने काफ़ी सारे इवेंट्स को एंजॉय किया, काफ़ी स्टूडेंट्स के इंटरव्यूज़ भी मैंने लिए। तो यार ओवरऑल काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था, काफ़ी ज़्यादा। और बाकी अगर आपको कुछ और पूछना है आप पूछ सकते हो कमेंट्स के अंदर। अगर आप जानना चाहते हो नेक्स्ट किस पर वीडियो हम बना रहे हैं तो वो भी आप पूछ सकते हो। बाकी अगर आप चाहते हो कि नेक्स्ट वीडियो किस पर होनी चाहिए तो आप सजेस्ट भी कर सकते हैं हमें कमेंट्स के अंदर कि नेक्स्ट वीडियो किस College पर होनी चाहिए। हम इसी तरह से वीडियोज़ लेकर के आते रहेंगे और कंप्लीट रिव्यू जो है College का आपको देने की कोशिश करते रहेंगे। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय बाय एंड टाटा।